हेलो फ्रेंड्स, सिविल स्टैप के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपका बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है अविनाश अग्रवाल और ये है जिज्ञासा वीडियो सीरीज का एक नया वीडियो। जिज्ञासा हमारी daily current affairs based MCQ series है, जिसके माध्यम से आपके सामने ऐसे क्वेश्चन ला रहे हैं जो UPSC Prelims 2020 के अंदर आपको पूछे जा सकते हैं। Hindu, Mint, PIB, Indian Express, PRS, Business Standard, ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। इन्हीं इंपॉर्टेंट सोर्सेज के अंदर से हम UPSC रेलेवेंट आर्टिकल चुनते हैं और उन चुने हुए आर्टिकल में से क्वेश्चन बना के आपके लिए ला रहे हैं। आपको जिज्ञासा डेली बेसिस पे देखनी चाहिए। न्यूज़ पेपर के पांच इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पांच नए क्वेश्चंस के माध्यम से आपको सॉल्व करवा दिए जाते हैं, सिखा दिए जाते हैं, नोट्स बनवा दिए जाते हैं, सच that कि एग्जाम में जो पैंतीस चालीस सवाल Current Affairs के आने वाले हैं, उन सवालों को आप बढ़िया ढंग से टैकल कर सके। Thirteenth August की जिज्ञासा है, पीछे की सारी जिज्ञासा आगे की सारी जिज्ञासा आपको देखनी चाहिए। मात्र बीस पच्चीस मिनट का आपका इन्वेस्टमेंट और बहुत सारी नई नई चीजें आपको सिखा दी जाती है। Stay home, stay safe, stay online. अब अपना, अपने फैमिली, अपने कम्युनिटी सबका ख्याल रखिए, कोरोना को स्प्रेड मत करिए। जो भी तैयारी करनी है घर बैठे करिए, ऑनलाइन करिए, सिविल स्टाफ के साथ जुड़ के करिए, क्योंकि कई सारे फ्री इनिशिएटिव्स हमने आपके लिए लॉन्च कर रखे हैं हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। टेन ए एम स्थापना वीडियो, टू पी एम जिज्ञासा वीडियो, सेवन पी एम प्रयास वीडियो, नाइन पी एम फटाफट वीडियो आपको मिलने लग रहा है। टेन ए एम स्थापना के अंदर GS कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं, उन्हीं कॉन्सेप्ट्स के बेसिस पे सेवन पी एम प्रयास में क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, नाइन पी एम फटाफट के अंदर रिवीजन करने लग रहे हैं and two P M current affairs के अंदर जो है हम एमसीक्यू सॉल्व करने लग रहे हैं। Monday geography, Tuesday environment, Wednesday economy, Thursday history, Friday polity, Saturday science and technology के सेशंस आपको मिलने लग रहे हैं। तो current affairs as well as static free तरीके से हम आपको हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू पढ़ा रहे हैं। आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, नोटिफिकेशन को ऑन रखना चाहिए और सारे इनिशिएटिव्स का, सारे वीडियोस का पूरा पूरा फायदा उठाना चाहिए। जहां तक बात रही fourth October 2020 Prelims 2020 की, तो हमने हमारे बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव Crash Course को 50% डिस्काउंट के ऊपर आपको ऑफर कर रखा है। 4499 only के अंदर हम आपको वो सारी चीजें देने लग रहे हैं जो कि आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए रिक्वायर्ड है। आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए हर एक सब्जेक्ट का, हर एक टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस चाहिए, उनसे रिलेटेड नोट्स चाहिए, हर चैप्टर से रिलेटेड टेस्ट चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का कंप्लीट कवरेज चाहिए लास्ट 25 इयर्स का, 28 टेस्ट Current Affairs यानी 2800 क्वेश्चंस अगर आपके पास रहेंगे तो Current Affairs भी आपका अच्छा रहेगा। 5 full length test plus ancient plus medieval plus art and culture plus science and tech plus environment, ये सारी सारी चीजों का कंप्लीट कवरेज हम आपको प्रोवाइड करने लग रहे हैं only 4499 के अंदर। सबसे पहला काम आपको ये करना चाहिए कि हमारे यूट्यूब चैनल पर जाना चाहिए और Crash Course से रिलेटेड जो डेमो वीडियोस है उनको देखना चाहिए। फ्री डेमो वीडियोस को आपको देखना चाहिए, उन डेमो वीडियोस से आपको प्यार हो जाएगा। जितने अच्छे वो डेमो वीडियोस है उतना ही अच्छा हमारा कोर्स है। दूसरा काम आपको ये करना चाहिए, इस वीडियो के अंदर दिए गए डिस्क्रिप्शन को ओपन करना चाहिए, लिंक पे क्लिक करना चाहिए और एनरोल करना चाहिए और जल्द से जल्द अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना चाहिए। अगर आप केवल स्टैटिक GS तैयार करना चाहते हैं और केवल 2499 में तैयार करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, क्योंकि स्टैटिक GS का Crash Course 50% डिस्काउंट लगा के हम आपको ऑफर करने लगे हैं, जिसके अंदर chapter wise videos, previous year questions, 5 full length test, chapter wise test, chapter wise downloadable notes, everything has been provided to you. आपको जल्द से जल्द एनरोल करके अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना चाहिए। अगर आप 2021 के स्टूडेंट और आपको पूरा GS तैयार करना है, प्री प्लस मेंस GS तैयार करना है, प्लस सीसैट तैयार करना है, प्लस Current Affairs तैयार करना है, प्लस टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है और केवल पंद्रह हजार रुपए के अंदर आपको ये सब करना है, तो वो ऑप्शन हम आपको अवेलेबल करवा कर देने लग रहे हैं। बहुत ही ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव, कॉम्प्रिहेंसिव और कंट्री के अंदर सबसे ज्यादा शानदार कोर्स अगर कोई है तो वो हमारा कोर्स है। इसकी जानकारी मैं आपको पूरे दूंगा।
जो टाइम टेबल हम लोग फॉलो करने लग रहे हैं, 15 जुलाई को जो हमने फॉलो करना शुरू करा था, 16 अगस्त तक जो हम फॉलो कर रहे हैं वो मैं आपको कई दिनों से दिखाने लग रहा हूं। आगे चलते हुए मैं आगे का भी टाइम टेबल आपको दिखाऊंगा। आप कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन आपको जल्द से जल्द ज्वाइन करना चाहिए। डेली बेसिस पे ढाई ढाई घंटे के वीडियोस आपको मिलने लग रहे हैं और बहुत शानदार ढंग से सारी चीजों को आपको सिखाया जाने लग रहा है। जिज्ञासा के अंदर दिए गए होमवर्क के क्वेश्चन का कुछ स्टूडेंट्स रेगुलर बेसिस पे जवाब दे रहे हैं। होमवर्क करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आप डेली बेसिस पे दो तीन दो तीन होमवर्क के क्वेश्चन करते हैं और फाइनल एग्जाम के अंदर प्रीलिम्स के अंदर पांच क्वेश्चन एडिशनल आप होमवर्क की नॉलेज की वजह से सॉल्व सही, सही करके आ जाते हैं, प्लस टेन मार्क्स खींच के लेकर आ जाते हैं, तो बहुत बड़ा डिफरेंस हो सकता है। दस मार्क की वजह से बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस हो सकता है रिजल्ट और नो रिजल्ट के बीच में प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, ये चीज आप जानते हैं। Ayush Srivastava, Shubham Wagle, Sachin Srivastava, Rohan Jagtap, Govind Chaudhary, Shraddha as well as Tisha Panchal, Satbir Kumar, Ashu Sharawat, Suraj Dubey, Janaki Zala, Kanika Nirvan, Dheeraj Gupta, Manish Sinha, ये उन स्टूडेंट्स के नाम है जो रेगुलर बेसिस पे होमवर्क करने लग रहे हैं। मैं आज भी होमवर्क के क्वेश्चंस दूंगा। मैं इन स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि आज सारे होमवर्क के क्वेश्चंस के आंसर करिएगा और जिन्होंने आज तक कभी आंसर नहीं करा एटलीस्ट एक क्वेश्चन का आंसर आप जरूर करिएगा, आपको बहुत बहुत मजा आएगा। और यही टॉपिक्स हमारे को आज कवर करने हैं। Participatory guarantee scheme, new generation sequencing machine, hornbills in India, pear seeds as well as Ceres के बारे में आपको बात करनी है। कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स है, कुछ टेक्नोलॉजी है, कुछ एनवायरनमेंट है, कुछ स्पेस से रिलेटेड है, कुछ नए टर्म्स है, सारे सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम साथ डिस्कस करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखा है रिगार्डिंग पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम। ये participatory guarantee scheme obviously organic farming के बारे में, ये क्वेश्चन भी आपको बन सकता है कि पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम किस क्षेत्र से रिलेटेड है, ऑर्गेनिक से रिलेटेड है, फाइनेंस से रिलेटेड है, कंप्यूटर से रिलेटेड है, एक्स्ट्राडिशन से रिलेटेड है, इस प्रकार का भी क्वेश्चन आ सकता है। मैं आपको खुला बोल रहा हूं कि ये ऑर्गेनिक फार्मिंग से रिलेटेड है, लेकिन अब आपको इसका डिटेल मालूम होना चाहिए तो ये आप इस प्रकार के क्वेश्चन को टैकल कर पाएंगे। दो स्टेटमेंट आपके सामने रखे हैं, इसके बारे में बात इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि पीआईबी के अंदर शानदार शानदार आर्टिकल आने लग रहे हैं जिसके अंदर पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम के बारे में बात करी जाने लग रही है। It provides organic farming certification under the mission Organic Value Chain Development for Northeast Region. Individual farmers or group of farmers smaller than five members are not covered under the scheme. दो स्टेटमेंट आपके सामने दे रखे हैं, आपको बताना है कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर करेक्ट पूछा गया है, दोनों स्टेटमेंट बता दिए हैं। क्या ये mission organic value chain development north east region से रिलेटेड है, ये आपको बताना है। पांच लोग से कम अगर जो रहेंगे, इंडिविजुअल फार्मर्स रहेंगे तो उन्हें सर्टिफिकेशन नहीं दिया जाएगा, उन्हें स्कीम का पार्ट के अंदर नहीं कवर करा जाएगा। क्या ये सही है? आपको सोच के बताना है कि कौन सी चीज सही है। जो भी आपको आंसर लग रहा है उसके हिसाब से आप आंसर चुनेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है बी। दोस्तों बहुत सारे लोगों को ये गलत गया होगा, जिनका भी गलत गया है कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या गलती करी है। नॉलेज नहीं होना है और फिर भी क्वेश्चन का आंसर अटेम्प्ट करना वो सबसे बड़ी गलती हो सकती है। ये बिल्कुल सही है और ये बिल्कुल गलत है, कैसे मैं आपको सारी चीजें बताता हूं। पीआईबी के अंदर शानदार आर्टिकल छपा, उस शानदार आर्टिकल के अंदर लिखा था कि India ranks first in number of organic farmers, ninth in terms of area under organic farming और बहुत सारा ऑर्गेनिक एक्सपोर्ट हम करने लग रहे हैं दुनिया भर को। तो ये सारी सारी चीजें ऑर्गेनिक के बारे में बताई। प्लस अच्छी अच्छी बातें ये भी बताने लग रहे हैं कि कोविड पैंडेमिक की वजह से लोग बाग जो है बहुत ज्यादा कॉन्शियस हो चुकी है, जो खाना खाएंगे सेफ खाएंगे, हेल्दी खाएंगे, अच्छा खाएंगे, टेंशन वाला खाना हमारे को नहीं खाना है जिसकी वजह से हम भी बीमार हो जाए, दुनिया भी बीमार पड़ जाए। सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए ऑर्गेनिक मूवमेंट को बहुत बड़ा बूस्ट मिलने वाला है, क्योंकि ऑर्गेनिक खाना यानी कि अच्छा खाना। अब पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम के बारे में बात करेंगे। ये स्कीम है, ये प्रोसेस है सर्टिफाइंग ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स। जितने भी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उनके साथ सर्टिफिकेट जुड़ा होना चाहिए कि हाँ भैया ये ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, तभी ही उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर को जो है विश्वास होगा कि हाँ ये प्रोडक्ट सही में ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। तो इस फॉर्म का डॉक्यूमेंटेशन, इस प्रकार का लोगो, इस प्रकार का अश्योरेंस, ये सारी सारी चीजें जो है पीजीएस करने लग रहा है। पीजीएस के अंदर देखिए कैसा है ना कि लोकली फोकस्ड क्वालिटी अश्योरेंस प्रकार का सिस्टम को जो है हम इन प्लेस रखते हैं, फाउंडेशन ऑफ ट्रस्ट बनाने की कोशिश करते हैं, सोशल नेटवर्क बनाने की कोशिश करते हैं। इंडिविजुअल फार्मर्स या group of farmers smaller than five को नहीं कवर करा जाता है अंडर पीजीएस। पीजीएस का कॉन्सेप्ट मालूम है क्या है कि एक cluster of villages, good number of farmers, good number of farmlands को इकट्ठा करना, ऑर्गेनाइज करना, एकत्रित करना और उन्हें ऑर्गेनिक की तरफ लेकर चलना। तो PGS certification is only for farmers और communities that can organise and perform as a group within a village और क्लस्टर। ये चीज आपने ध्यान में रखनी है और इसीलिए जो है इंडिविजुअल फार्मर या group of farmers less than five members को जो इसके अंदर कवर नहीं करा जाता, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। India ranks first in number of organic farmers, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। Sikkim became the first state in the world to become fully organic, ये चीज आप जानते ही है। मेंस में इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है। नॉर्थ ईस्ट एरिया के अंदर ट्रेडिशनली जो फार्मिंग रही है वो लेस केमिकल इंटेंसिव रही है, more closer towards organic farming रही है। इसीलिए आप ये देखने लग रहे हैं कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर ऑर्गेनिक मूवमेंट सबसे ज्यादा तेजी से आगे बढ़ने लग रहा है। ऑर्गेनिक मूवमेंट को पूरे कंट्री के अंदर फैलाने के लिए हमने mission organic value chain development for north eastern region तो स्टार्ट कर ही रखा है, उसके अलावा परंपरागत कृषि विकास योजना भी हमने जो है शुरू कर रखी है। यही आपका होमवर्क है, आपको ये दोनों के अंदर डिटेल के अंदर घुसना है और पांच पांच छह छह अच्छे वाले ऑब्जेक्टिव पॉइंट्स निकाल के लाने हैं। ये पुराना Current Affairs है लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs है, क्योंकि जब भी UPSC इसके ऊपर अगर प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछेगी तो डीप लेवल के ऊपर जाकर क्वेश्चन पूछेगी और उसको टैकल करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा अगर आपके पास ऑब्जेक्टिव नॉलेज नहीं एग्जिस्ट करती है तो। तो इसीलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अनुरोध करूंगा कि होमवर्क करिएगा और अच्छे ढंग से कमेंट करिएगा तुरंत इमीडिएटली आफ्टर द लेक्चर देखने के बाद। तो ये सारी चीजें आप देख लीजिए। अब दो प्रकार के सर्टिफिकेशन चलने लग रहे हैं। परंपरागत कृषि विकास योजना के अंदर जो है हम पीजीएस चला रखे हैं और एमओवीसीडी के अंदर जो है हम लोग national programme for organic production चला रखे हैं। तो ये दोनों चीजों का आपको पूरा ध्यान रखना है। पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम की तो पूरी जानकारी मैंने आपको दी है, national programme for organic production की जानकारी आप मुझे दे दीजिए। पांच ऑब्जेक्टिव पॉइंट आपको निकालने हैं। तो तीन कमेंट मैं हर एक स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करके मांग रहा हूं, PKVY, MOVCD as well as NPOP के बारे में आपको कमेंट करके निकालना है। इससे आपकी नॉलेज एक्सपेंड होगी, आपकी नॉलेज बढ़ेगी तो आपकी एग्जाम क्लियर करने की पॉसिबिलिटी बढ़ेगी और वही चीज मैं चाहता हूं, इसीलिए मैं आपको होमवर्क देने लग रहा हूं। उसके अलावा food safety and standards organic foods regulation 2017 भी हमने निकाल रखा है, लोगो निकाल रखे हैं, एफएसएसएआई।
ने जैविक भारत करके, पीजीएस ऑर्गेनिक इंडिया करके, राइट, पीजीएस ग्रीन करके लोगों निकाल रखा है। ऐसा नहीं है कि आज मैं इनऑर्गेनिक फार्म चलाने लग रहा हूं, अचानक से कल को उठ के मेरा फार्म ऑर्गेनिक हो जाएगा ना, क्योंकि उसके अंदर जो दुनिया भर के केमिकल्स, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स मैंने लगा रखे हैं, उनका इफेक्ट जाने के अंदर टाइम लगता है। तो अगर मैं इनऑर्गेनिक से हटके ऑर्गेनिक की तरफ जा रहा हूं, केमिकल फ्री प्रोड्यूस प्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहा हूं, तो मुझे पीजीएस ग्रीन का जो है सर्टिफिकेशन मिलता है, पीजीएस ग्रीन का लोगो मिलता है, विच इंडिकेट्स कि मेरा फार्म ऑर्गेनिक की तरफ बढ़ने लग रहा है। तो ये सारी की सारी जानकारी आपके पास होनी चाहिए और ये सारी चीजें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर टू से रिलेटेड है, जो कि बात करता है ending hunger, achieving food security as well as improving nutrition and promoting sustainable agriculture in India. तो ये सारी चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। जैविक खेती क्या है वो भी मैंने आपको थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करी है। ये वैल्यू एडेड नोट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर से मिल जाएगा, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में तुरंत जुड़ जाना चाहिए। ये प्रकार का क्वेश्चन आपके सामने रखा है, आप देख सकते हैं। पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम के बारे में पहला स्टेटमेंट साफ साफ गलत है, क्योंकि हमारी जो ये पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम है ये परंपरागत कृषि विकास योजना से एसोसिएटेड है। एंड सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसीलिए आंसर आपका हो जाता है बी। अगर आपको मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। यही चीज को मैंने आपको मेंस फॉर्डर में भी दिया है, इसको प्रिंट आउट करके आपको GS one, GS three की फाइल के अंदर लगा के रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ऐसे पूछा जा चुका है कि Sikkim is the first organic state in India, what are the ecological and economic benefits of organic state. इस प्रकार का क्वेश्चन आपको बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस के अंदर बड़े आराम से वापस से पूछा जा सकता है, वन वे और दी अदर के अंदर। इसीलिए ऑर्गेनिक फार्मिंग की पूरी जानकारी आपके पास होना बहुत ज्यादा जरूरी अनिवार्य है। Moving ahead to question number two, newspaper के अंदर न्यू जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन के बारे में बात करी गई, इंडियन एक्सप्रेस द हिंदू के अंदर बात करी गई। इसी न्यू जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन के बारे में तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं, आपको बताना कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। It is a technology developed for sequencing human genomes. It has the capability to detect viral genomes without the usage of probes. It is developed by the Russian National Research Medical University. तीन स्टेटमेंट्स आपको दे रखे हैं regarding new generation sequencing machine. आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। वैसे रशिया बहुत ज्यादा न्यूज में चलने लग रहा है आजकल। कल ही हमने डिस्कस करा था स्पुतनिक के बारे में, जो कि उनकी डेवलप करी गई कोरोना वायरस को से जूझने वाली वैक्सीन है, जो कि तैयार करी जाने लग रही है। तो क्या ये जो न्यू जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन है वो भी रशिया से रिलेटेड, ये चीज आपको सोच के बतानी है। क्या ये सीक्वेंसिंग ऑफ ह्यूमन जीनोम्स में काम आ सकती है? क्या ये विदाउट प्रोब यूज करे जो है वायरल जीनोम्स को डिटेक्ट कर लेती है? इतनी इसके अंदर क्षमता है, इतनी कैपेबिलिटी है। ये सारी चीजें आपको सोच के जवाब देना है। जो भी आपका आंसर उसको आप लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है सी। पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, तीसरा स्टेटमेंट साफ साफ गलत है। क्यों? क्योंकि ये देखिए उसका रशिया से कोई लेना देना नहीं है। हमारी जो council of scientific and industrial research है वो मेगा लैब्स तैयार करने लग रही है, वहां पर ये बड़ी बड़ी मशीन्स को रखा जाएगा। कौन सी कौन सी बड़ी मशीन्स की बात कर रहा हूं मैं? इस प्रकार की न्यू जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन की बात करने लग रहा हूँ। बड़ी जाइगेंटिक प्रकार की ये मशीन है, बहुत ही ज्यादा पावरफुल प्रकार की ये मशीन है।
इसको हम सीक्वेंसिंग ऑफ ह्यूमन जीनोम्स के लिए यूज करते हैं। इसी मशीन को जो है हम रीपर्पस करने लग रहे हैं सच that कि ये मशीन जो अब SARS CoV two novel corona virus को डिटेक्ट कर सके। हमने यूएस बेस्ड कंपनी इल्यूमिना के साथ पार्टिसिपेट करें, पार्टनरशिप करें, तो उनके साथ मिलकर काम करने वाले हैं। जो आरटीपीसीआर टेस्ट है वो स्लो है, वो धीरे चलता है, वो कम टेस्टिंग करता है, वो सारी चीजों के अंदर जो भी उसके प्रॉब्लम्स है उसको एलिमिनेट करके बढ़िया ढंग से हम लोग काम जो है इस मशीन के माध्यम से कर पाएंगे। इस मशीन के अंदर कोई प्राइमर, कोई प्रोब की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, तो इसीलिए स्टेटमेंट टू भी आपका सही हो जाता है। और ये सारा डिटेल मैंने आपको यहाँ पर दे रखा है। हिंदू के अंदर आर्टिकल छपा जिसके अंदर बात करी गई न्यू जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन्स की, नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन की। इसीलिए मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन दिया है। यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन होने लग रहा है क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू, यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू, राइट। तो ये नेक्स्ट इधर जो है थोड़ा सा इसके अंदर कंफ्यूजन है, इसके लिए मैं आपसे माफी चाहूंगा, राइट। तो इस चीज को थोड़ा सा कंफर्म करेंगे, लेकिन हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपने आप के अंदर। उम्मीद करता हूं कि आप सारी चीजों को समझ चुके हैं, राइट। तो देख लीजिए रशिया कैसे कोई लेना देना नहीं है, आंसर इसका हो जाता है सी, यानी कि one and two only. Moving ahead to question number three. Hornbills के बारे में आर्टिकल छपने लग रहे हैं। जो हॉर्नबिल्स इंडिया के अंदर पाए जाते हैं, खा-, खास करके जो नॉर्थ ईस्ट के इलाकों में पाए जाते हैं, उनका जो हैबिटेट है वो डिस्ट्रक्शन का जो है, अ, शिकार बनता जा रहा है। एज अ रिजल्ट ऑफ जो हॉर्नबिल्स की पॉपुलेशन इंडिया के अंदर है वो काफी स्ट्रेस्ड पोजीशन के अंदर है। वही चीज को ध्यान में रखते हुए एक अलग टेंजेंट के ऊपर जाकर हमने आपको क्वेश्चन पूछा है कि which of the following species of hornbills are naturally found in India, ये चीज आपको बतानी है। Oriental pied hornbill, rufous necked hornbill, wreathed nonfield या फिर नारकोंडम हॉर्नबिल, इनमें से कौन से जो है इंडिया के अंदर पाए जाते हैं, कौन सा एक एक्सटिंक्ट हो चुका है, खत्म हो चुका है या चारों पाए जाते हैं, ये आपको डिसाइड करके बताना है। सोच समझ के लॉक करिएगा और हर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना जरूरी नहीं है, कुछ क्वेश्चंस को हमारे को छोड़ना आना चाहिए। अगर आपने ये नाम ही जिंदगी में पहली बार सुने और आपको कुछ भी आइडिया नहीं है तो मैं आपको बिल्कुल भी एडवाइस नहीं करूंगा कि इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना चाहिए एग्जाम के अंदर, क्योंकि गलती होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। नेगेटिव मार्क्स से हमारे को बचना है और पॉजिटिव मार्क्स की तरफ हमारे को आगे बढ़ना है। तो आप सोच समझ के अटेम्प्ट करिएगा या स्किप कर दीजिएगा, जो भी आंसर लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है डी। मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि देख लीजिए इंडिया के अंदर ये अलग-अलग प्रकार के हॉर्नबिल्स जो है वो पाए जाते हैं। नॉर्कंडम हो गया, रीत हो गया, as well as rufous necked हो गया, ग्रेट हो गया, ब्राउन हो गया, इंडियन मालाबार ग्रे हॉर्नबिल हो गया, ओरिएंटल पाइड हो गया, as well as Malabar pied हो गया। तो ये प्रकार के हॉर्नबिल्स इंडिया के अंदर पाए जाने लग रहे हैं। जो स्टडी करी गई है सैटेलाइट बेस्ड डेटा के बेसिस के ऊपर हमारे को मालूम पड़ने लग रहा है कि there is a high rate of deforestation in major hornbill habitat in Arunachal Pradesh. यही चीज को द हिंदू के अंदर काफी प्रोमिनेंटली रिपोर्ट करा गया कि फॉरेस्ट कवर लॉस होने लग रहा है और हॉर्नबिल सोर्स की वजह से थ्रेट होने लग रही है। ये पर्टिकुलर स्टडी जहां पर हुई तो वो Papum reserve forest as well as Pakke tiger reserve के आजू बाजू वाले एरियाज के अंदर ये सारी चीजों को स्टडी करा गया है। जो पपुम रिजर्व फॉरेस्ट है वो नेस्टिंग हैबिटेट है, वहां पर तीन प्रकार की हॉर्नबिल की species great, wreathed as well as oriental pied आपको मिलती है, राइट। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर बताई गई है ये नोट के अंदर, और कौन से कौन से हॉर्नबिल्स इंडिया के अंदर पाए जाते हैं ये भी आपको बताया गया है। जो नीशी ट्राइब है अरुणाचल प्रदेश की, वो बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट, बहुत ज्यादा इनको इंपॉर्टेंस देती है, कल्चरल सिंबल है बहुत सारे ट्राइब्स का, और खासकर नीशी ट्राइब ऑफ अरुणाचल प्रदेश का ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रकार का सिंबल है। हिंदू के अंदर ये सारी चीजें रिपोर्ट करी गई थी, इसलिए हमने सारी चीजों को कवर करके आपको दिया है। ये प्रकार का क्वेश्चन हमने आपको बनाकर दिया है। Oriental, rufous, wreathed as well as Narcondam जो है चारों चारों करेक्ट है, इसीलिए आंसर आपका बन जाता है D. Moving ahead to question number 4, एक टर्म पेरसीड्स करके न्यूज में देखने को हमारे को मिला है। What is this Perseids term का मतलब क्या है? क्या ये कोई जीएम क्रॉप है, क्या ये मीटियोर शावर है, क्या ये एक्सोप्लैनेट है, क्या ये कोई नया प्रकार का साइबर अटैक है जो होने लग रहा है? इस प्रकार का क्वेश्चन बना के हमने आपके सामने रखा है। जो भी आपका आंसर है तुरंत क्वेश्चन नंबर 4 का आप कमेंट करके बता दीजिए। Four A, four B, four C, four D, जो भी आपका आंसर होना चाहिए। ईजी क्वेश्चन है, अगर आपने थोड़ा बहुत भी न्यूज़पेपर को गो थ्रू करे हैं, थोड़ा बहुत भी आपको मालूम है कि हाल फिलहाल में क्या चलने लग रहा है, so this should not be a very difficult question for you to answer. उम्मीद करता हूं कि आपने इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर दिया है। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है मीटियोर शावर। देख लीजिए कि एक पेरसेड मीटियोर शावर जो है it's set to peak in mid August, यानी कि इस महीने के अंदर अगस्त 17 से 26 के बीच में ये जो मीटियोर शावर है ये हमारे को बहुत ही शानदार तरीके से अर्थ के थ्रू, अर्थ के ऊपर से हमारे को ये दिखाई देने वाला है। मैं आपको सबसे पहले कुछ डायग्राम्स दिखाना चाहता हूं। एस्टेरॉइड्स, मीटियोरॉइड्स, मीटियोर्स और मीटियोराइट्स के बीच में डिफरेंस क्या है वो चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूं। ये नोट लेना आपके लिए बहुत जरूरी है, वैल्यू एडेड नोट है। इसमें एस्टेरॉइड का डेफिनेशन आपको यहाँ पर हमने दे रखा है, फिर मीटियोरॉइड्स बन जाते हैं वो, फिर वो मीटियोर्स बन जाते हैं और फिर वो मीटियोरॉइड्स बन जाते हैं। तो इनके बीच में क्या डिफरेंस है वो पूरा डिटेल तरीके से हमने यहाँ पर आपके साथ डिस्कस कर रखा है। आप देख सकते हैं वही चीज को मैंने आपको लिखकर भी बता रखा है कि meteors are bits of rocks and ice which are ejected from comets. तो अर्थ के ऊपर बहुत सारे मीटियोर्स जो है आते हैं, अर्थ की तरफ अप्रोच करते हैं। मीटियोर शावर का मतलब होता है कि when we can witness from earth passage of a trail of debris which has been left behind by a comet, तो उसको हम कहते हैं मीटियोर शावर। यानी कि एक झुंड ऑफ मीटियोर्स अगर हमारे को देखने को मिलता है, ग्रुप ऑफ मीटियोर्स अगर हमारे को देखने को मिलता है तो उसे हम मीटियोर शावर कहते हैं। अर्थ के ऊपर से कई सारे मीटियोर शावर्स दिखाई देते हैं और उन्हीं में से एक मीटियोर शावर जो अभी हमारे को दिखाई देने लग रहा है that is called Perseids meteor shower, और उसी के बारे में पूरी दुनिया बात करने लग रही है, इसीलिए हमारे को इसके बारे में बात करना जरूरी है। ये मीटियोर शावर का जो ओरिजिन है ये इससे ऐसा है दोस्तों कि जो रॉक है वो जब अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर एंटर करता है, जो मीटियोर है वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करता है, तो जो हमारा एटमॉस्फेयर जो हवा है वो उसे रेजिस्ट करती है। तो जब अगर वो चीरता हुआ उस हवा को आता है तो बहुत ही ज्यादा गर्म हो जाता है because of friction with air, और गर्म हो जाने की वजह से जो है वो भस्म हो जाता है, वो जल जाता है, और वो जो जलता है वो जो ग्लोइंग गैस निकलती है वो है वो हमारे को दिखाई देती है, और उसी को हम जो है एक बहुत ही वंडरफुल नेचुरल फिनोमिना की तरफ तौर पे जो है उसे देखते हैं। जो पेरसीड मीटियोर शावर है वो every year in mid August हमारे को देखने को मिलता है, first observe over 2000 years ago. तो आप देख सकते हैं कि कितना ज्यादा कंसिस्टेंट प्रकार का ये फिनोमिना जो कि हम लोग देखने लग रहे हैं आज से नहीं 2000 साल पहले से। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर दे रखी है, प्लस आपको डायग्राम के साथ पूरा इंफॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पर दे रखा है। बहुत जरूरी है कि आप इन सारी चीजों को पढ़ें और सारे डेफिनेशन से रूबरू हो कि एस्टेरॉइड्स का मतलब क्या है, मीटेरॉइड्स का डेफिनेशन क्या है, मीटियोर्स एंड मीटेरॉइड्स का डेफिनेशन क्या है। अगर ये सारी चीजें आपको समझ में आ चुकी है तो आपके लिए बहुत आसान है कि परसीड्स क्या है, ये एक प्रकार का मीटियोर शावर है। There should be no doubt in your mind about that. Moving ahead to question number 5।
सेरेस ड्वार्फ प्लैनेट के बारे में हमने पहले भी बात करी, आज वापस से बात करेंगे। बात करने के पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मैंने कुछ पांच ड्वार्फ प्लैनेट्स के नाम आप लोग को लिखवा रखे हैं। वो पांच ड्वार्फ प्लैनेट्स के नाम कौन से कौन से हैं ये चीज आपको मेरे को बतानी है। सेरेस के अलावा कौन से और चार ड्वार्फ प्लैनेट्स के नाम है जो कि हमने पढ़ रखे हैं, ये चीज आपको कमेंट करके बतानी है। अब क्वेश्चन को टेल करते हैं हमारे सेरेस ड्वार्फ प्लैनेट से रिलेटेड जो हाल फिलहाल में न्यूज में चलने लग रहा है। It is the largest celestial body in the asteroid belt between Mars and Jupiter. तो क्या सेरेस मार्स एंड जुपिटर के बीच में लोकेटेड है, क्या वो बियॉन्ड प्लूटो लोकेटेड है, ये चीज आपको सोच के बतानी है। Recently Ceres has been given the status of an ocean world as it has a big reservoir of salty water underneath its frigid surface. तो क्या ये सही है कि वहां पर हमारे को सॉल्टी वाटर का एक ओशन देखने को मिला है, बहुत बड़ी वाटर बॉडी देखने को मिली है? क्योंकि अगर ऐसा है तो ये बहुत ही ज्यादा ऐतिहासिक डिस्कवरी है, बहुत ही ज्यादा बड़ी डिस्कवरी है, इसके बारे में हमारे को बात करनी चाहिए। तो दो स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं, आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है सी। दोनों दोनों स्टेटमेंट जो है वो आपके सही है। देख लीजिए, सेरेस की पूरी जानकारी मैं आपको देता हूं। नासा का डेटा सजेस्ट करने लग रहा है कि there is an ocean of salty water on dwarf planet Ceres, और उसी चीज के बारे में हम बात करने लग रहे हैं। It is the largest celestial body in the asteroid belt between Mars and Jupiter. तो ये सेरेस तो हो गया एक ड्वार्फ प्लैनेट, उसके अलावा चार ड्वार्फ प्लैनेट के नाम आप मेरे को होमवर्क के तौर पे बताएंगे। सेरेस का जो डायमीटर है वो भी आपके सामने रखा है, वहां पर एक क्रेटर है उसका भी नाम मैंने आपके सामने रखा है ओकेटर करके, राइट। आप देख सकते हैं कि बहुत ही पुराना ये प्रकार का ओशन वर्ल्ड यहाँ पर एग्जिस्ट करता है। Beneath the surface, beneath the frozen surface जो है यहाँ पर एक सॉल्ट वाटर का जो है एक प्रकार की एक कलेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, राइट। मे बी हैबिटेबल और has the potential to be. तो ये सारी चीजें हम लोग ढूंढने लग रहे हैं। बेसिकली आज के दिन जो ह्यूमैनिटी है उनका एजेंडा ये है कि इस प्रकार की सरफेसेस, इन प्रकार के प्लैनेट्स, इन प्रकार के बॉडीज को ढूंढना है हमारे स्पेस के अंदर, बाहर के अंदर, जहां पर हम हैबिटेबल एनवायरनमेंट बना सके, जहां पर हम जो है बेस बना सके और उस बेस को यूज करके जो है फ्यूचर स्पेस एक्सप्लोरेशन को प्रकार के उसको यूज कर सके। तो ये सारी चीजों के अंदर जो है नासा लगा हुआ है, यही सारी चीजों के अंदर आज के आज नहीं तो कल इंडिया भी लगने वाला है। तो यही सारी चीजों को डिस्कस करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। It is not just Ceres जो जुपिटर का मून है, यूरोपा सैटर्न का मून है, एनसेलाडस नेपच्यून का मून है, Triton as well as dwarf planet Pluto, उनके ऊपर भी हमारे को ये प्रकार की चीज देखने को मिलती है कि बीनीथ the frigid surface एक बड़ी सॉल्ट वाटर, बड़ी बड़ी वाटर बॉडी हमारे को देखने को मिलती है। तो that is a very very important चीज जो आपको मालूम होनी चाहिए, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने आपके सामने रखा है सेरेस से related, it is between Mars and Jupiter, बिल्कुल सही बात है। ओशन वर्ल्ड इसके नीचे मिल रहा है, वो भी सही बात है, इसीलिए answer to this question is C, right. अभी समय आ गया दोस्तों अच्छी बात करने का, और अच्छी बात यह है कि people who wonder the glass is half empty और half full miss the point, the glass is refillable. Again the point is action. आप बैठे मत रहिए अपनी लाइफ को एनालाइज करते हुए कि ऐसा हो गया या वैसा हो गया, राइट, कि मेरे पास ये अच्छा है ये बुरा है। जो बुरा है उसको आप सुधार सकते हैं, जो कम है उसको आप ला सकते हैं, जो कमजोर है उसको आप स्ट्रेंथन कर सकते हैं। इसी चीज के साथ, इसी संकल्प के साथ डेली बेसिस पे आप आगे बढ़ते चलिए, कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होगा। इसी के साथ will bring our lecture to an end. Thank you very much, all the very best, जय हिंद।